हेलो फ्रेंट्स नमस्ते वेलकम बैक वंस अगेन और माई चैनल मैं हो कीरन दोस्तों आज फिर से आपके लिए बहुत ही बहुत ही बढ़ियां हेर डियाइवाई लेकर गया ही हूँ और इससे आपके बाल बेहत खुबसरत मुलायम घने हो जाएंगे दोस्तों और साथ के साथ अलसी के बीज में कहा जाता है कि fatty amino acids होता है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही जादा बढ़ियां होता है प्रोटीन होता है और कहा जाता है कि अगर आप टकले हो आपके सर में बाल नहीं है तो गंजे सर पे भी बाल उगाने के इसकी ताकत होती है तो बहुत ही बढ़िया तोन लटकी विःत उसके लिए तो बहुत ज्यादा बर्दान है दोस्तों हर तरके से अलसी का बीज है हमारी फायदे मत होता है अलसी का बीज को आप जो है इसको भून करके खा सकते हैं इससे आपको मुटावा तो कंट्रोल होगा ही होगा साथ के साथ ही बलड शुगर वाले अच्छे से खाते हैं पचता नहीं है तो यह डाइजेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करता है और अच्छे से डाइजेश्ट होगा खाना तो अपने आप ही आपके बॉड़ी में फैट नहीं बनेगा तो हर तरीके से फायदी मन होता है तो लेकिन आज मैं इसको जो है डिय स्काल्प दिखने लगता है लोगों का तो उसका कम हो जाएगा लगातार इसका इस्तमाल करने से यह हमने लिए है अलसी के बीज तीसी यानि की फ्लैक सीट तो उसको बनाना कैसे है बहुत ही इजी प्रोसेस है आपको कोई भी बरतन लेना है उसमें आपको पानी लेना है प तीसी यानि कि अलसी के बीज और दोस्तों इसको यह आपको जैबूआ करना है बहुत पर क्या होता है बहुत जादा पूंद हो जाता है जिससे बील कुल जादा मैंने बॉयल करने पर बहुत जल्दी ये गाड़ा हो जाता है जिसको चानना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है तो यहां पर मैं इसको हलका जैसे चिप चिप चिपाड़ के अंदर आ जाएगा तभी मैं क्या करूंगे गैस को बंद कर दूंगी तो बहुत यह चे समा मात्रा में हमरे बालों के लिए फाइदे मंद हो चुका है इसको यूज करने से आपका बाल बहुत ज्यादा सिल्की सॉफ्ट होगा मुलाइम होगा और अगर दोस्तों आपके बाल बहुत ज्यादा जड़ते हैं आपका स्कैल्प दिखता है इसका लगाताल इसमाल की जब क की ग्रोथ अच्छी होगी आपके नएने बालों ने शुख हो जाएंगे तो यहां पी क्या करना है गरम गरम इसको अच्छी से स्टेंड कर लिजे यानि छान लीजिए और हलका से ज्यादा बॉयल हो भी जाए तो गरम गरम ही स्टेंड करें क्यूंकि बहुत जल्दी यह ज आप इस तरह का कोई भी डिय बनाएं या फिर आप आयरन हीट वगरा देते हैं तो सभी चीज हमारे बालों को डैमेज करता है को भी चीज इस्तमाल करें तो इसको अच्छे से ठंडा करके इस्तमाल करें बहुत सारे डिय बनाते रहती हूं तो सभी डिय वाइस में मैं अच्छे से ठंडा हो जाएगा यहां पर मैं जो है शैंपू करने के बाद आपको अच्छे से लगाना है इस तरह किसे दोना है जिस तरह कि अगर आपके बाल की स्कैल्प साफ रहेगी सुत्री रहेगी तभी इसका बहुत ज्यादा फाइदा होगा और जरू से लिके सीरो तक इसको अच्छे से लगा लेना है और दोस्तों लगाने के साथ ऐसा नहीं कि तुरत इसको वाश कर लेना है तो शैंपू करने साब के बाल बहुत ही क्लीन हो जाएंगे स्कैल्प को हमेशा क्लीन रखे जिससे बहुत ज्यादा डैन अफ नहीं होगा और कोशिश करें कि व इस-orang वाश कर सकते हैं और इसको शुखा सकते हैं और रहलती प्रॉसिसर बहुत सिंपल तरीका है और इससे आपके बाल बहुत कुछकत मुलायं शिल्की सॉफच हो जाएंगे दूस्तौ इस वीडियो को ला इक करेंक कुरें और हमारे चैनल को अकलर बिलकुल भी ना भूल करती